मैं
Bihar का जो मौजूदा राजनीतिक हालात है उस पर क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्या लगता है, क्या देखते हैं?
देखिए, इससे तो विकास स्थिर हो गया है ना, क्योंकि जब सरकार ही स्थिर नहीं है तो विकास क्या होगा। आ, विकास करने के लिए सरकार स्थिर होना ज़रूरी है। इसलिए सरकार को भी समझना चाहिए, कहीं भी रहे एक साइड रहे, ताकि तभी बिहार का विकास हो सकता है। लेकिन ना तो फैक्ट्री अभी आया कोई वैसा बड़ा, ना कोई बिहार में ऐसा कोई काम हुआ है। इसलिए सबसे पहले तो सरकार स्थिर होना ज़रूरी है।
हाँ सर, शुभ नाम बताइए अपना, क्या कुछ कहना चाहते हैं सर मौजूदा,
शुभम कुमार। हम कुछ नहीं कहा जाते हैं बिहार की राजनीति में, कभी भी कुछ भी हो सकता है यहाँ पे।
मतलब अनप्रेडिक्टेबल क्या है बिहार की राजनीति या बिहार के राजनीतिज्ञ?
दोनों, हाँ दोनों।
दोनों। क्या शुभ नाम है सर और क्या कुछ कहना चाहते हैं?
योगेंद्र यादव। कहेंगे कुछ, ये सब कायदा ठीक नहीं है और क्या।
नाम बताइए सर और क्या कुछ कहना चाहेंगे नीतीश कुमार?
मनोज कुमार। नीतीश कुमार क्या करेंगे, वो तो जैसे कुछ परिस्थिति बस चले गए होंगे, उनका अपना मजबूरी रहा होगा जाने का, कोई शौक से तो गए नहीं होंगे, कुछ ना कुछ मजबूरी जरूर रहा होगा बस।
सब पलटे वाला पलट गया, रहे वाला रह जाएगा तब और क्या।
अच्छा, तो कोई टिप्पणी मौजूदा हालात पे?
कोई टिप्पणी नहीं, बीजेपी आएगा बस वही आएगा और कोई नहीं आएगा।
पूछिए ना उनसे।
आ, उनसे तो पूछबे करेंगे, आप ना बताइए क्या कुछ कहना चाहते हैं। देख रहे हैं अभी पता है क्या हुआ बिहार में, नीतीश कुमार फिर से हैं,
हाँ हुआ है, फिर से है नीतीश कुमार।
तो क्या कुछ कहना चाहते हैं, अच्छा हुआ खराब हुआ?
अच्छा हुआ, अच्छा हुआ।
अच्छा हुआ।
क्या बोले?
बताइए कि अभी का जो मौजूदा हालात है उस पर क्या कहता है बिहार का युवा,
मौजूदा हालात तो इसको मतलब ठीक ही नहीं बोला जाएगा, क्योंकि बार बार अगर आप सरकार बदल रहे हैं तो प्रॉब्लम क्या है, गलती हम ही लोग का है कि हम लोग एक एक किसी एक पार्टी को हम लोग बहुमत में नहीं ला रहे हैं, तो इस कारण से बिहार में ये स्थिति है। विकास के लिए तो ये स्थिति सही नहीं है कि बार बार अगर सरकार बदल रहे हैं, लेकिन नीतीश कुमार काम बहुत अच्छा किए हैं, लेकिन बार बार अगर वो बदल रहे हैं तो ये ना बिहार के लिए अच्छा है, ना मतलब जो आगे चल के जो उनका नाम लिया जाएगा कि वो बार बार पा, बल, पार्टी को बदलते थे, तो वो सही नहीं है। लेकिन आगे चल के जो भी दो हज़ार पच्चीस में जो विधानसभा चुनाव होना है, तो मेरा यही मानना है कि एक ऐसा गवर्नमेंट आना चाहिए बिहार में जो मेजोरिटी से आए, जिसका एक मतलब किसी दूसरे पे निर्भर ना हो, जिससे विकास भी होगा और बहुत कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा। और जातिवाद पे राजनीति नहीं होना चाहिए, जातिवाद पे वोट नहीं होना चाहिए, मेरा तो यही मानना है।
क्या सोचता है बिहार का युवा राजनीतिक हालात?
बिहार का युवा राजनीतिक हालात पे यही सोच रहा है कि अब जो राजनीतिक रहा ये राजनीतिक नहीं रहा, ये एक बिजनेस है। और इस बिजनेस में लोग कहते थे पहले जनता बिकती है, अब विधायक और मुख्यमंत्री बिक रहे हैं, उप मुख्यमंत्री बिक रहे हैं, मंत्री बिक रहे हैं। हम लोग के यहाँ पहले सब्जी सस्ता हुआ करता था और लिट्टी सबसे ज़्यादा प्रिय और सस्ता होता था। आज राजनीतिक हालात और राजनीतिक सस्ता है और इस कदर सच्चे सस्ता है कि अभी स्ट्रीट फूड के दुकान पे भी राजनीति की चर्चा हो रही है, जिसे राजनीति का आर भी नहीं पता है या पॉलिटिक्स का पी भी पता नहीं, वो भी आज राजनीति के बारे में चर्चा करते हैं और अपने आप को एक <clears throat> नेता मानते हैं।
अब नेता लोग भी
इस इससे ज़्यादा हम इस पे टीका टिप्पणी नहीं करना चाहेंगे।
हाँ, आप बताइए सर, क्या बोल रहे हैं?
अब इतना ही बोलेंगे कि अब नेता लोग भी लिट्टी सेकने लगे हैं आम जनता के साथ। No comments.
हम उसके पलटू राम है सर, उसके बारे में कोई चर्चा नहीं।
कौन पलटू राम?
nitish kumar, उसमें कोई अथी नहीं, बिन पेनी के लोटा है, जिसका बाप माँ का कोई ठिकाने नहीं है, ऐसा है वो।
क्या सोचता है बिहार का युवा राजनीतिक हालात?
क्या ही बोला जा सकता है इसमें। nitish kumar दल बदल देते हैं, वही बात जो उन्होंने बोला कि कभी जब बीजेपी में थे तो मतलब RJD में थे तो खराब थे, अभी अचानक से बीजेपी में आ गए तो कैसे मतलब कोई बंदा चेंज हो सकता है बताइए। कभी वो खराब हो जाते हैं, बीजेपी में आते ही अच्छा हो जाता है, ऐसे तो कोई मतलब नहीं ना हुआ।
मेरा नाम नागेंद्र कुमार सिंह है।
क्या कुछ लग रहा है सर, क्या हो रहा है? क्या
राजनीतिक अस्थिरता से बिहार का पिछड़ रहा है।
बिहार पिछड़ रहा है, क्या होना चाहिए था?
स्थायी सरकार होनी चाहिए। जो बार बार उलटफेर हो रहा है वो प्रदेश के लिए ठीक नहीं, प्रदेश के विकास के लिए ठीक नहीं है।
कहना क्या, बिहार में जो हो रहा है सब अच्छा हो रहा है, सब अच्छा हो रहा है।
सब अच्छा हो रहा है, राजनीतिक परिस्थिति जो है इस सब पे नजर तो रखे हैं।
नहीं ठीक है, वो तो ग्राहक से चार को पता लगता है।
हाँ, सब अच्छा हो रहा है, जनता को कोई दिक्कत नहीं, परेशानी
बिहार में जो हो रहा है सब अच्छा हो रहा है, बस। ना ना, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ बोलो।
<clears throat> हम कहना चाहते हैं कि nitish kumar RJD के साथ थे, ठीक है, तब Nitish Kumar was a bad C M, Nitish Kumar एक खराब चीफ मिनिस्टर थे, nitish kumar कुछ नहीं कर रहे थे। और जैसे ही उन्होंने बीजेपी ज्वाइन किया, बहुत लोग, मैं एक बीजेपी सपोर्टर नहीं हूँ, मैं खुल के बता रहा हूँ, बहुत अंधभक्त हैं, बहुत लोग बोलते हैं कि अब नीतीश जी अच्छे हो गए। मेरा बहुत लोग से, आपसे, सबसे ये सवाल है कि नीतीश जी अचानक से अच्छे कैसे हो गए जस्ट पार्टी बदलने के कारण? पार्टी बदलने से ना उनका मानसिक संतुलन चेंज हो गया होगा, ना कुछ डेवलपमेंट अचानक से एक दिन के अंदर हो गया। तो मेरा क्वेश्चन यही है कि कैसे चेंज हो गया वो?